है लो गाईस वैलकम टॉम मैच चैनल टेक्निकल मांद शेट चलिए देखते हैं कल मार्केट किस पाइंड पॉमेंटम करेगी किस स्टॉक में अपट्रेट कर सकते हैं इसके पीछए का रेजन क्या है अगर मार्केट का ओपनिंग डेल्टाउक हो तो क्या करें गैप डान हो त तो अभी नो डाउट मार्केट फुजेटिव हो चुका है तो अगर कल की सेशन में मार्केट का ओपनिंग 15,000 सोरी 35,100 से ले करके 34,950 के बीच में इस रेंज में कहाई भी मार्केट का ओपनिंग होती है और 35,100 के क्रोस करती है तो हम वहाँ पो बाई करेंगे आपको अपसाइड में 200 से 800 पॉइंट का स्पेस है क्योंकि इसका जो नेक्स रेजिस्टेंस एडिया है वो 300 से लेकर 350 के तो यहां पर आपको मात्र 200 पॉइंट का रेंज है क्योंकि फश्ट यहां पर सपोट ले सकता है एक ब्रेक आउट जिस पॉइंट से यहां पर ब्रेक आउट हुआ था उस पॉइंट पर सपोट ले सकता है तो 34,800 के आसपास में पहला सपोट लग सकता है अब दूसरा सपो साइड में बहुत ही अच्छा प्रूफिट मिलेगा आप यहां पर देखेंगे कि एक एक ट्रेंड लाइन भी है इस तरह से तो जैसे इस ट्रेंड लाइन को क्रोस करेगा यहां पर मार्केट डाउन साइड आ सकती है तो यहां पर मार्केट का ओपनिंग फ्लैट हो जानी चाह होता है लेकिन अगर मार्केट में बिग डाउन ओपनिंग हो तो आप उहां पर प्राइस सेक्षान का वेट करें प्राइस सेक्षन बनने दीजेए पैटर्ण केरेट हो जाने दीजिए तभी ट्रेट करें तो आपके लिए बहुत बहतर होगा और एक बात और अगर गयाप या गैप डाउन ओपन होती है तो वहां पर मार्केट को रेंज कर जाने दीजिए अगर 10 से 15 कैंडल इस तरह से एक ही रेंज में ट्रेड करता है और उस रेंज को जी साइड ब्रेक करती है अपसाइड या डाउंसाइड उस साइड हम ट्रेड करते हैं अस्टापलोस बहुत ही छोटा रखते हैं क्योंकि गैप अप या गैप डाउन में मार्केट बहुत ही कम अश्टापलोस के साथ जी साइड भी ब्रेक आउट देता है वहां पर बहुत ही अच्छा प्रोफिट देता है बहुत अच्छा टार्गेट वहां पर मिल जाती है चलिए अभी हम लोग निफ्टी के चार्ट पर यहां पर देखेंगे निफ्टी 15 का 15 मिनट चार्ट का है 15 मिनट कैंडल का यहां पर चार्ट है तो आप यहां पर देखेंगे कि मार्केट जो निफ्टी है वह बैंक निफ्टी के अपेच्छा थोड़ा सवीक है बैंक निफ्टी का जो को क्लोजि यह तो अगर मार्केट का ओपनिंग इस रेंज में कहांगे भी होती है 15900 से लेकर 15814 से शाठ पॉइंट का ररेंज है इस रेंज में मार्केट का ओपनिंग गैप कहांगे भी होती है तो हम यहां पर आउई करेंगे कब जब यह 15900 के क्रोश करती है first टार्गेट हमारा रहेगा 15,960 और सेकेंड रहेगा 15,990 यह आप साइड में आपको 90 पॉइंट का स्वेस है लेकिन डाउन साइड में आपको जैसे ही यह 15,840 को क्रोस करेगा तो आपको फर्स्ट सपोर्ट एरिया मिलेगा वह 15,800 मिलेगा फिर नेक्ष्ट मिलेगा वह 17 15,760 तो डाउन साइड में भी आपको 80 पॉइंट का स्वेस है अपसाइड में भी आपको 90-100 पॉइंट का स्वेस है तो मार्केट जी स्टेट कलती है उस साइड अप ट्रेट करें लेकिन डाउन साइड में क्वांटिटी कम कर ले अपसाइड में फूल क्वांटिटी कर ले क्या कि मार्केट अभी पोजिटिव है तो अपसाइट बहुत ही अच्छा मूब कर शकता है बीग गैप आप और बीग डाउन में आप उहां पर प्राइस सेक्षन का वेट करें बेहतर प्राइस सेक्षन बनता है तो आप उहां पर ट्रेड करें जिस साइट ब्रेक आउट करती है करने के बाद जिस साइट ब्रेक आउट करती है उस साइट वहां पर ट्रेड करें बहुत ही अच्छा प्रोफिट मिल सकते हैं चलिए अभी हम लोग कुछ स्टॉक देख लेते हैं पहला स्टॉक है डीलेप डीलेप में देखेंगे कि यहां पर मार्केट अपसाइड मूब क के बाद इस रेंज का ब्रेक आउट देने के बाद यहां पर मार्केट कुछ देर होल्ट कि अभी इसका क्लोजिंग पुजेटिव साइड में हो चुका है तो कल अगर यह 300 335 को निकलती है तो हां में आप बाई करेंगे और स्टॉप लोस रहेगा 332 का टार्गेट आपको इसल का दुगना और हां इसका ओपनिंग फ्लैट होना चाहिए बीग डाउन में आप ट्रेट को इग्नॉर करें नेक्स्ट टॉक है वह है टीबीस मोटर में देखें कि यहां पर लगतार सेलिंग आ रही थी इस तरह से लगतार सेलिंग आ रही थी लेकिन अभी मार्केट य यहां पर पोजेयटीव कंडल बना Much इस बार्गिस इस सपोर्ट एरिया के पास में जाकर कि यहां से प्राइस रिजेक्सिन देकर कि यहां पर पोजेटीव कंडल बना चुका है तो तो अगर कल ही इस wedding कर लेंड निकलती है फ्लै में देखेंगे कि Market में लगदार Zack alcohol हुएंग unanimous त्प्रेंस लगदार मार्क दाउन कर रहे तो यहां पर ड्म करनी के बाद है पर दो होल्ट कर चुका है दो दिन मार्केट कर चुका है तो अगर एक सोल थतर के नीचे निकलती है तो हम यहां पर सेल करेंगे और स्टाप लोस टेड़ रुपय करा है गा और टार्गेट आपको एसल का दुगना रहेगा नेक्स्ट अश्टक है यूबीयल में आप देखेंगे कि मार्केट हैं आप एक रेंज बनाया हुआ है एक ब्रेकाउट देने के तो मार्केट यहां पर बुलेट टाइल हुआ है अभी मार्केट यहां पर पुजेटिव साइन में क्लोजिंग बेच चुका है तो अगर कले 1450 के उपर निकलती है तो हम यहां पर बाई करेंगे 10 रुपय का अस्टाप लोस रहेगा टार्गेट यहां पर आपको बहुत अच्छा ब्रेकाट के सिच्वेशन में है अगर कल ब्रेकाट देती है 1450 के उपर निकलती है तो हम यहां पर बाई करेंगे बहुत ही अच्छा प्रूफिर देखा लेकिन हां इसका ओपनिंग गैप यह गैप डाउन नहीं होना चाहिए फ्लायट ओपिन होना चाहिए दो से और अपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि मैं जब भी वीडियो अफ्लोड करू इसका नोटिफिक्शन सेबसे पहले आपको मिले थैंक्स पूर वाचिंग तिल इंड